कहानी की शुरुआत में ही हम भास्कर नाम के एक कॉन्ट्रैक्टर को देखते हैं, जो कि अरुणाचल प्रदेश के जीरो नाम के शहर में एक ब्रिज बनाने का प्रोजेक्ट क्रैक करता है। और इस प्रोजेक्ट को सक्सेसफुल करने के लिए भास्कर ने अपनी पुश्तैनी घर गिरवी रख दिया था और किसी भी हालत में भास्कर को ये प्रोजेक्ट सक्सेसफुली कंप्लीट करना था। इसके बाद हम देखते हैं कि भास्कर के साथ उसका कज़न जनार्दन उर्फ जेडी भी रहता है और जेडी दिल्ली में भास्कर के साथ रहकर यूपीएससी की तैयारियां कर रहा था, क्योंकि जेडी को आईएएस बनना था। इसके बाद जब भास्कर जेडी को उसके अरुणाचल प्रदेश जाने के बारे में बताता है तो जेडी भी उसके साथ जाने के लिए तैयार होता है। और इसके बाद हम देखते हैं कि भास्कर और जेडी दोनों जीरो पहुंचते हैं और वहां पर दोनों लोकल आदमी जोमिन और पांडा भास्कर को उसके इसी ब्रिज बनाने के कॉन्ट्रैक्ट में हेल्प करने वाले थे। इसके बाद भास्कर लोकल लोगों से बात करता है और एक मीटिंग रखता है, जिसके बाद वो लोग तय करते हैं कि वो लोग जंगल के बीच से ये ब्रिज बनाएंगे, जिसकी वजह से बहुत सारे पेड़ों को काटना पड़ेगा। और इस बात के लिए कुछ लोग ऑब्जेक्शन करते हैं, लेकिन भास्कर उन लोगों को पैसों का लालच दिखाकर उन्हें अपने तरफ कर लेता है। इसके बाद ब्रिज बनाने का काम शुरू होता है और कुछ पेड़ काटने पड़ते हैं। और एक दिन रात को भास्कर जब जोमिन और जेडी के साथ जंगल के बीच से जा रहा था तो अचानक उनकी कार खराब हो जाती है और एक तरफ जोमिन और जेडी कार को ठीक करने लगते हैं तो दूसरी तरफ भास्कर फोन पे अपने पापा से बात कर रहा था और टावर ना मिलने की वजह से वो थोड़ा दूर चला जाता है। और इसके बाद ही देखा जाता है कि भास्कर के पीछे एक भेड़िया पड़ जाता है और उसे देखकर भास्कर बहुत डर जाता है और एक पेड़ से लटक जाता है, जिसकी वजह से वो भेड़िया भास्कर के पीछे काट लेता है और भास्कर बहुत जोरों से चीखता है और तभी वहाँ पर जेडी और जोमिन आ जाता है और वो भेड़िया वहाँ से भाग जाता है। इसके बाद वो लोग भास्कर को ऐसी हालत में डॉक्टर के पास ले जा रहे थे, लेकिन जोमिन जेडी को कहता है कि भास्कर को किसी लोकल डॉक्टर के पास नहीं लेकर जाया जा सकता, क्योंकि अगर सबको ये पता चलेगा कि जंगल में भास्कर के साथ ये हादसा हुआ है तो लोगों में बातें फैलने लगेगी, जिसके वजह से उनका ये प्रोजेक्ट रुक जाएगा। इसीलिए जोमिन भास्कर को एक जानवरों के डॉक्टर अनिका के पास लेकर आता है और अनिका भास्कर की यह हालत देखकर उसे जितना भी आता है उसी नॉलेज से उसकी ट्रीटमेंट करती है। अगले दिन सुबह भास्कर जब नींद से उठता है तो वो अपने अंदर एक अजीब सी शक्ति का एहसास करता है, जैसे कि उसके सूंघने की और सुनने की शक्ति बहुत बढ़ चुकी थी। और भास्कर कहता है कि उसकी चोट में ज्यादा दर्द भी नहीं था। और भास्कर को फिर से डॉक्टर अनिका के पास लेकर आया जाता है और डॉक्टर अनिका देखती है कि भास्कर का चोट एक रात में ही पूरा ठीक हो गया है, जो कि बहुत ही ज्यादा अजीब था। इसके बाद भास्कर जेडी और जोमन के साथ लोकल लोगों से मिलने के लिए जाते हैं और उन लोगों को बताते हैं कि ये जो जंगल काटा जा रहा है इसमें उन लोगों में से किसी का घर भी टूट सकता है, लेकिन जो भी हो रहा है वो इस टाउन की प्रोग्रेस के लिए ही हो रहा है, लेकिन जंगल काटने की बात सुनकर ही लोकल लोग बहुत ज्यादा परेशान हो जाते हैं और वो लोग ये प्रोजेक्ट रुकवाने के बारे में कहते हैं। भास्कर को पांडा पर शक होता है क्योंकि पांडा बार-बार भास्कर और बाकी सबके सामने जंगल ना काटने के बारे में ही बार-बार बता रहा था और इसीलिए भास्कर को लगा था कि शायद पांडा ही लोकल लोगों को उकसा रहा है और इसीलिए भास्कर एक और आदमी को लोकल लोगों को मनाने का काम सौंपता है। इसके बाद देखा जाता है कि टाउन में म्यूजिक फेस्टिवल होता है और वहाँ पर भास्कर और जेडी बहुत एंजॉय करते हैं और इसी रात को भास्कर ने जिस आदमी को लोगों को मनाने की जिम्मेदारी दी थी उस पर एक भेड़िया हमला कर देता है और वो आदमी जख्मी हो जाता है और वो आदमी भास्कर को कुछ इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट्स देने वाला था जो भी नदी में बह जाते हैं। और अगले दिन सुबह जब भास्कर को ये पता चलता है कि उस कॉन्ट्रैक्टर पर कोई जंगली जानवर ने हमला कर दिया है तो वो बहुत परेशान हो जाता है। इसके बाद पुलिस भास्कर को पुलिस स्टेशन बुलाती है क्योंकि भास्कर का जैकेट जंगल के बीच में पाया गया है, लेकिन किसी तरीके से वो लोग पुलिस के नज़रों से बचते हैं। और इसके बाद भास्कर एक और आदमी के साथ मिलकर काम करना शुरू करता है, लेकिन ये देखा जाता है कि उस आदमी की भी मौत हो जाती है। दूसरी तरफ जेडी और जॉमिन को भास्कर पर धीरे-धीरे थोड़ा शक होने लगता है क्योंकि भास्कर के हाव-भाव बहुत बदल चुके थे। और इसके बाद पांडा से उन लोगों को ये पता चला था कि इस जंगल में विषाणु है जो कि सदियों से इस जंगल की रक्षा कर रहे हैं और जो भी इस जंगल को नुकसान पहुंचाने की कोशिश करता है तो विषाणु उसे मार डालता है। और इसके बाद उन लोगों को ये भी पता चलता है कि दरअसल जंगल में ये विषाणु अगर किसी इंसान को काट ले तो वो इंसान भी हर पूर्णिमा की रात को भेड़िए में बदल जाता है। और ये बात सुनते ही जॉमिन और जेडी जल्द से जल्द भास्कर को देखने के लिए पहुंचते हैं और दूसरी तरफ ये देखा जाता है कि भास्कर चांद की तरफ देखता है और वो धीरे-धीरे एक भेड़िया बन जाता है और वो घर से निकल जाता है। इसके बाद जॉमिन और जेडी उसके पीछे-पीछे जाते हैं और वो लोग भास्कर का ये खतरनाक रूप देखते हैं। और इसके अगले दिन ही उन लोगों को फिर से पुलिस स्टेशन जाना पड़ता है और उन्हें पता चलता है कि भास्कर के साथ मिलकर इस प्रोजेक्ट पर जो आदमी काम कर रहा था ऑफिस में घुसकर एक भेड़िए ने उसे मार डाला है और सीसीटीवी फुटेज में ये वीडियो रिकॉर्ड हो गया था और वो भेड़िया भास्कर के ही अंडरवेयर पहना हुआ था। और उन लोगों को इसमें और कोई भी शक नहीं होता है कि भास्कर ही भेड़िया बनकर लोगों को मार रहा है। इसीलिए भास्कर को बचाने के लिए वो लोग जल्द से जल्द सारा सबूत मिटाने की कोशिश करते हैं। तो दूसरी तरफ पांडा उन लोगों की बातें सुन लेता है और उन्हें पता चलता है कि भास्कर को भेड़िए ने काटा था और वो भी अब एक भेड़िया है और वो सबको ये बात बताने की धमकी देता है, लेकिन भास्कर उसे डराता है और उसे समझाने की कोशिश करता है कि वो जानबूझकर कुछ भी नहीं कर रहा है। इसके बाद पांडा भास्कर को कहता है कि एक आदमी है जो कि उनकी मदद कर सकता है, जो कि डेढ़ सौ साल से जी रहे हैं और वो घने जंगलों में रहते हैं। और पांडा कहते हैं कि वो जल्द से जल्द उन्हें ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं और तब तक भास्कर को थोड़ा संभाल कर रहना पड़ेगा। और इसके बाद पांडा उसे डेढ़ सौ साल पुराने बाबा को ढूंढने के लिए इधर उधर घूमता है। दूसरी तरफ भास्कर बार बार रात को भेड़िया बन रहा था, इसीलिए वो लोग एक सुनसान फैक्ट्री में जाते हैं जहाँ पर भास्कर रात को रुकने वाला था और जेडी और जोमिन उसे चेन से बांध कर रखने वाले थे। लेकिन तभी वहाँ पर एक लोकल पुलिस ऑफिसर आ जाते हैं जिन्हें पहले से ही भास्कर पर शक था और वो भास्कर, जेडी और जॉमिन को उस फैक्ट्री में बंद कर देते हैं। और धीरे-धीरे ये देखा जाता है कि भास्कर भेड़िए में बदल जाता है और वो पुलिस ऑफिसर वीडियो रिकॉर्ड कर लेता है। और दूसरी तरफ जॉमिन और जेडी दोनों ही भास्कर का ये रूप देखकर डर जाते हैं। और इसके बाद भास्कर इन दोनों पर अटैक करने ही वाला था, तभी वहाँ पर वो भेड़िया आ जाता है जो कि भास्कर को काटा था और वो भास्कर को आज़ाद करके यहाँ से लेकर जाता है। अगले दिन सुबह फिर से भास्कर की जंगल में आँख खुलती है और वो आधे अधूरे कपड़ों में घर पहुँचता है। इसके बाद पांडा भास्कर से मिलने के लिए आते हैं और वो कहते हैं कि उन्हें वो बाबा मिल गए हैं। इसके बाद वो सब मिलकर बाबा से मिलने के लिए जाते हैं और वो बाबा कहते हैं कि इस मुसीबत का एक ही समाधान है कि अमावस के रात को भास्कर को उसी जगह जिस भेड़िए ने भास्कर को काटा है उसी भेड़िए से भास्कर को उसी जगह पर फिर से कटवाना होगा जहाँ पर उसने पहले काटा था और इससे ही भास्कर फिर से भेड़िए से एक नॉर्मल इंसान बन सकता है। और ये सोल्यूशन सुनकर वो लोग बहुत हैरान होते हैं क्योंकि ये इतना आसान नहीं है। और इसके बाद हम देखते हैं कि डॉक्टर अनिका को भी इन सब के बारे में पता चलता है और वो पहले तो मानना नहीं चाहती थी, लेकिन आखिरकार वो उनकी हेल्प करने के लिए तैयार हो जाती है। इसके बाद हम देखते हैं कि डॉक्टर अनिका भास्कर के यहाँ से जाने से पहले उसे अपनी एक फेवरेट जगह पर घुमाने के लिए लेकर जाती है। फिर अमावस की रात आती है और भास्कर जेडी और जॉमिन के साथ जंगल के उसी जगह जाते हैं जहाँ पर भेड़िए ने उसे काटा था और वो लोग भेड़िए के आने का इंतजार करते हैं और उन लोगों ने पूरा इंतजाम करके रखा था। लेकिन दूसरी तरफ ये देखा जाता है कि जंगल में जंगली जानवरों के वजह से लोगों की मौत हो रही है, इसीलिए आसाम से कुछ हंटर्स को बुलाया गया था और वो हंटर्स भी उसी रात को जंगल में शिकार के लिए जाते हैं। और पांडा को जब ये न्यूज़ मिलती है तो वो फ़ोन करके उन लोगों को इन्फॉर्म करने वाले थे, लेकिन उन्हें नेटवर्क नहीं मिलता। और इसके बाद हम देखते हैं फाइनली वो भेड़िया आता है और वो भास्कर को काटने ही वाला था, तभी वहाँ पर वो हंटर्स पहुँचते हैं और उस भेड़िए पर गोलियां चलाने लगते हैं, जिसकी वजह से वो भेड़िया डर के भाग जाता है और भास्कर भी उस भेड़िए के पीछे पीछे जाता है और एक गुफा के अंदर आकर उसे पता चलता है कि ये भेड़िया कोई और नहीं बल्कि डॉक्टर अनिका थी। और अनिका भास्कर को बताती है कि दरअसल डेढ़ सौ साल पहले एक भेड़िए ने उसके और उसके पिता पर अटैक कर दिया, जिसमें उसके पिता की तो मौत हो गई लेकिन अनिका जिंदा बच गई और उसके बाद वो भी एक भेड़िया बन गई और पिछले डेढ़ सौ सालों से वो इस जंगल की रक्षा कर रही थी। और जब अनिका को ये पता चला कि भास्कर इस शहर में आकर जंगल काट कर ब्रिज बनाने वाला है तो इसीलिए अनिका ने भेड़िया बनकर भास्कर पर अटैक किया और वो भास्कर को मारना ही चाहती थी, लेकिन भास्कर जिंदा बच जाता है। और भास्कर को देखकर अनिका को ऐसा लगता है कि अब वो भास्कर पर इस जंगल की रिस्पॉन्सिबिलिटी देकर यहाँ से जा सकती है, क्योंकि वो हमेशा ज़्यादा वक्त के लिए एक जगह पर नहीं रह सकती। लेकिन अनिका ये समझ जाती है कि भास्कर इतनी बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं संभाल सकता है, इसीलिए वो भास्कर को वापस से इंसान बनाने के लिए भी तैयार थी। लेकिन तभी वहाँ पर हंटर्स पहुँचते हैं और अनिका भेड़िए के रूप में वहाँ से भागने की कोशिश करती है, लेकिन उसे बहुत चोट लगी थी और ये देखा जाता है कि हंटर्स उसे पकड़ कर लेकर जाते हैं और भास्कर जब ये देखता है तो उसे बहुत बुरा लगता है और वो अनिका को बचाना चाहता था और फिर वो भी एक भेड़िए में बदल जाता है और उसी जगह पहुंचता है जहां पर अनिका को कैद करके रखा गया था और उसे वो लोग टॉर्चर कर रहे थे। और इसके बाद भास्कर उन सारे हंटर्स पर अटैक करता है और इसके बाद वो अनिका को आज़ाद करवाता है और फिर वो दोनों इन सबको मारने ही वाले थे। तभी वहाँ पर वो डेढ़ सौ साल पुराने बाबा आते हैं और उन लोगों को इन्हें माफ़ कर देने के लिए कहते हैं। और इसके बाद ये देखा जाता है कि भास्कर और अनिका अनिका की फेवरेट जगह पर जाते हैं और फिर वहाँ पर वो लोग कुछ देर रुकते हैं, लेकिन अनिका को बहुत चोट लगी थी, इसीलिए वो भास्कर से अलविदा लेकर ऊंचे पहाड़ से छलांग लगा देती है, जिससे कि उसकी मौत हो जाती है। और ये देखकर भास्कर को बहुत दुख पहुंचता है। लेकिन इसके बाद भास्कर तय करता है कि वो खुद इस जंगल की रक्षा करने की जिम्मेदारी लेगा। और फिर हम देखते हैं कि छह महीने बीत चुके हैं और अब भास्कर नए तरीके से इस ब्रिज को बनाने की प्लानिंग कर रहा था और वो लोग तय करते हैं कि वो लोग जंगल के बीच में से नहीं बल्कि जंगल के बाहर से अब ब्रिज बनाएंगे, जिससे कि एनवायरनमेंट को कोई भी खतरा ना पहुंचे। दूसरी तरफ ये देखा जाता है कि ऐसे जो लोग हैं जो कि जंगल काट कर बड़े-बड़े बिल्डिंग्स बनाने का काम करने वाले थे, भास्कर भेड़िया बनकर उन सबको मार देता है और इसी तरीके से वो जंगलों की रक्षा कर रहा था। इसके बाद आखिर में ये देखा जाता है कि एक दिन रात को जब भास्कर भेड़िया बनने वाला था तो उसे जेडी एक कमरे में चेन बांध कर रखने वाला था, लेकिन तभी वहाँ पर जेडी के दो पुराने दोस्त विकी और बिट्टू आते हैं और जेडी इन लोगों का पुराना दोस्त जना है और जना इन लोगों को देखकर बहुत खुश होता है और इसके बाद ही हम देखते हैं कि भास्कर भेड़िए में बदल जाता है और ऐसे खतरनाक जानवर को अपने आंखों के सामने देखकर विकी और बिट्टू बहुत डर जाते हैं और इसी के साथ ही ये कहानी यहीं पर ही खत्म हो जाती है।